तो hey guys what's up EV auto के एक और नई वीडियो में फिर से एक बार आपका स्वागत है। और आज हमारे पास है किया की सोनेट, जो कि फुल्ली बेस मॉडल है। और इस kia sonet में हमको बहुत सारी accessories को लगाना है, जो कि मैं आपको बताऊंगा, जैसे कि एंड्रॉयड प्लेयर, HID किट और बहुत सारी accessories इसमें है। तो चलते हैं कार के अंदर और देखते हैं कि कार के अंदर का क्या सीन है, किस तरह का इंटरफेस हमको देखने मिलता है। तो यहाँ पर फुल्ली बेस मॉडल किया कैरेंस है। यहाँ पर लोग आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा, ये इसका फेसिया है, ये इसका कपलर है, जो कि आपको एंड्रॉयड प्लेयर में देखने मिलेगा। और बात कर लूँ मैं गाड़ी की, तो ये fully base model Kia Sonet है। इसमें अपन लोग एंड्रॉयड बहुत सारे लगाने वाले हैं, एंड्रॉयड के प्लेयर अपने पास बहुत सारे हैं, पर देखना है कि अपन इसमें लगाएंगे कौन सी। ये इसकी की है गाइस, जो कि फुल्ली बेस मॉडल है, इसलिए इसमें नो फ्लिप की, नो सेंटर लॉकिंग वाला सिस्टम है, तो वो भी हमको इसमें इंस्टॉल करना है। तो प्रोसेस अभी बहुत सारा है इसका करने के लिए, तो हम लोग स्टेप बाय स्टेप आप बने रहिए हमारे साथ में, हम आपको दिखाते भी जाएंगे, बताते भी जाएंगे और सामान खोलेंगे, इंस्टॉल करेंगे, सामान खोलेंगे, इंस्टॉल करेंगे। तो चलते हैं एंड्रॉयड प्लेयर की तरफ। एंड्रॉयड प्लेयर बहुत सारे हैं, पर फाइनली ये क्रॉसलिंग व्हील्स का डन हो पाया है एंड्रॉयड प्लेयर। दो बत्तीस मैं अगर आपको बता दूं इसका रैम और रोम है। और यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि पावर विंडो स्विच सिर्फ फ्रंट में दो हैं, बैक साइड में नहीं है। यहाँ से फ्रंट के ये पावर विंडो आपको दिखाई दे रहे हैं, बैक साइड में आपको थोड़ा लेके चलता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप बैक साइड देखेंगे तो ये रोलर हैंडल आपको दिया हुआ है, बेस मॉडल kia sonet है, तो इसलिए अप डाउन इसे हाथ से मैनुअली करना पड़ रहा है, तो स्विच नहीं है, तो इसमें भी हम इंस्टॉल करेंगे। तो चलते हैं पावर विंडो और सेंटर लॉक की तरफ। तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं कि टॉर्क कंपनी का सेंटर लॉक और पावर विंडो हम लोग इंस्टॉल करेंगे इस kia sonet में। और यहाँ पर आप लोग साफ-साफ देख सकते हैं, ये इसकी वारंटी कार्ड है गाइस, टॉर्क की वन ईयर की वारंटी मिलेगी आपको। ये वारंटी कार्ड आपको साफ-साफ दिखाई देगा। और ये जो भैया जो तीस मार खा बन रहे हैं, ये इसी टॉर्क कंपनी के सेंटर लॉक को फिट करने आए हैं। तो यहाँ पर आप लोग इसकी की को देख सकते हैं, फाइनली कंप्लीट हो चुका है सेंटर लॉक लग के। और मैं आपकी इसकी की को दिखा रहा हूँ, फ्लिप की प्लस वन रिमोट आपको इसमें मिलेगा। किया की ब्रांडिंग पीछे साइड मिल जाएगी। यहाँ पर आप फ्लिप की आप देख सकते हैं, इसका लुक काफ़ी अच्छा है। खैर ये मक्खन चीज़ है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि टॉर्क कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है। सीट कवर को आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं गाइस, ब्लैक एंड सिल्वर में हम लोगों ने लगाया है। इंटीरियर से जिस तरह का मैच होगा उस तरह का हमको ध्यान में रखना पड़ता है, ताकि कस्टमर भी खुश रहे और अपने को भी लगाने में मज़ा आए। बकेट फिटिंग के साथ सीट कवर आप देख सकते हैं यहाँ पर। और बात कर लूँ सेवन डी मैट और floor lamination की, तो floor lamination और सेवन डी मैट भी काफ़ी इसमें अच्छा लगा हुआ है। आप लोग देख सकते हैं अच्छी क्वालिटी का लगाया है हम लोगों ने।
और यहाँ पर देख सकते हैं कि एंड्रॉयड प्लेयर का जो फेसिया जो मैंने आपको दिखाया था वो डल ब्लैक था, यहाँ पर साइन ब्लैक है। यहाँ पर एच I D kit की जैसे कि मैंने आपको बताया था, तो हेडलाइट की रोशनी को बढ़ाने के लिए यहाँ पर एच I D kit डाली जा रही है। ये उसके सारे बॉक्स हैं आपको जो दिखाई दे रहा है। ये हेडलाइट में एच I D kit को इंस्टॉल किया जाएगा, जिसमें रात में रोशनी जो है ना आपको ड्राइव करते समय बहुत अच्छी मिल जाएगी, बहुत तेज़ मिल जाएगी। यहाँ पर गाड़ी का काम अभी भी चालू है। ये उसकी कंट्रोलर बॉक्स है जो कि रोशनी को बढ़ाएगा गाइस। यहाँ पर एच I D का आप देख सकते हैं, एक्सीलाइट की एच I D हम लगा रहे हैं टकले भाई साहब को। तो यहाँ पर बैक साइड का गार्ड और क्रोम किट जो हल्के फुल्के छोटे मोटे accessories होते हैं बैक साइड के, वो आप देख सकते हैं। लोटेक्स कंपनी का रियर गार्ड हमने इसमें लगाया है। और यहाँ पर बैक लाइट की क्रोम की बात करें तो नॉर्मल accessories है जो कि काफ़ी अच्छी लगती है और कहीं से कोई दिक्कत नहीं है इन सब चीज़ों में, जब आप निकालना चाहें तो निकाल भी सकते हैं। तो इसका लुक कुछ इस तरीके से आता है, मतलब बैक साइड से बहुत ज़्यादा अच्छी तो नहीं, लेकिन ठीक ठाक कंडीशन में आपको दिखनी शुरू हो जाएगी। आप यहाँ तक के ज़रूरी accessories को अगर लेकर चलें तो यही सारी चीज़ें आपको देखने मिलेंगी Kia sonet में, बेस मॉडल में। व्हील कैप को भी हमने लगाया है, यहाँ पर देख सकते हैं। इसका जो ओरिजिनल व्हील कैप आया था पर उसको हमने चेंज कर दिया। यहाँ पर साइड बीडिंग भी आप लोग देख सकते हैं दरवाजे के जस्ट नीचे। और बैक साइड का गार्ड और बैक साइड का लुक आप देख सकते हैं। बैक साइड का कैमरा भी हमने इसमें इंस्टॉल किया है। और यहाँ पर अगर बात कर ले गाइस की सीट कवर की, तो एयर बैग वाले सिस्टम के सीट कवर यहाँ पर लगाए हैं हमने, जो एयर बैग में अगर कल को कुछ भी होता है तो एयर बैग प्रॉपर तरीके से खुल पाए, तो उस तरीके को भी हमको ध्यान में रख कर चलना पड़ता है। तो यहाँ पर सीट कवर काफ़ी अच्छे तरीके का लगा है। और बात कर ले एंड्रॉयड प्लेयर और स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल की, तो स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल तो इसमें नहीं है। और यहाँ पर एंड्रॉयड प्लेयर को आप देख सकते हैं ग्लोसी ब्लैक फेसिया के साथ में एंड्रॉयड प्लेयर को हमने वो लगाया है। और बहुत सारे फीचर्स इसमें हैं, जैसे कि equaliser, bands, Bluetooth, FM radio और बहुत सारे जो फीचर्स इसके एंड्रॉयड ऑटो, कारप्ले, ये सारे चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो इसके बारे में तो मुझे नहीं लगता कि बताने की ज़रूरत है, फिर भी एक बार बताते चलूँ कि यहाँ पर आपको कई सारे फीचर मिल जाएंगे। थीम को यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं और भी इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, जैसे कि वैसे तो दिखाने लायक कुछ है नहीं, बैक साइड का कैमरा ही दिखा देते हैं आपको। तो बैक साइड की कैमरे की क्वालिटी आप लोग यहाँ पर साफ-साफ देख सकते हैं, जो कि आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही होगी। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, जैसे कि वीडियो की क्वालिटी भी मैं आपको दिखाता चलूँ। बाकी ब्लूटूथ वगैरह तो यार बेसिक चीज़ें हैं, वो तो सब कर ही लेंगे आप, क्वालिटी बताने की ज़रूरत नहीं है। बस एंड्रॉयड प्लेयर का जो है कि मैं ये मानता हूँ कि जैसे कि हमान, ब्लूपंग, क्रॉसलिंग व्हील्स और हाइपरसोनिक और जैसे कि ब्लू पंग का की लार्गो या फिर सेंटा रोज़ा, इस तरह का एंड्रॉयड रहे ना तो वो कभी ख़राब नहीं होता। बस उसका रैम अच्छा ले लीजिए आप, फोर प्लस सिक्सटी फोर ले लीजिए या उसके ऊपर भी चले जाइए तो कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर Android player steering wheel control की बात करें तो वो हमने अभी इंस्टॉल नहीं किया है, वो डिमांड पर रहता है कस्टमर के, तो यहाँ पर इंस्टॉल नहीं हुआ है।
एंड्रॉयड प्लेयर इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि इसमें 360 कैमरा किट को भी हमको इंस्टॉल करना है, जो कि अभी तो नहीं हो पाएगा, बाद में करेंगे। और 360 कैमरे का जो इसी कंपनी का ब्लॉकबस्टर का, अगर आपने बाकी की मेरी वीडियो देखी है, अगर नए हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। फेडर एंड बैलेंस को आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये सारी चीज़ें आपने देखी हुई है। तो 360 ऐड करना है हमको बाद में, और अनप्लग का ही लगाएंगे, उसकी क्वालिटी आप जाके देख लीजिए मेरे बैक साइड की वीडियो में। और म्यूज़िक सिस्टम, म्यूज़िक इसका काफ़ी अच्छा तगड़ा है, लेकिन वो तो मैं अभी सुना नहीं पाऊँगा क्योंकि वीडियो मैं रीशूट कर रहा हूँ, क्योंकि जब मैंने साउंड की क्वालिटी में इसमें किया तो कॉपीराइट कंटेंट आ चुका था, इसलिए I am sorry guys, इसको इग्नोर करना आप। यहाँ पर वीडियो की क्वालिटी को आप लोग देख सकते हैं किस तरह की वीडियो क्वालिटी आपको मिल जाएगी। और अगर आप कंफ्यूजन कंफ्यूजन में रहते हैं ना कि कौन सा एंड्रॉयड प्लेयर हमको डलवाना चाहिए जो कि कार के लिए अच्छा होता है, तो मैं आपको तीन चार नाम बता देता हूँ। एक तो हो गया अपना ब्लू पंक सबसे टॉप में जिसको मैं मानता हूँ। उसके बाद है मोको की कोई भी सीरीज़ ले लो आप, एक्स बी जीरो वन के बाद। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें और भी हैं। बैक साइड के पावर विंडो की अगर बात करें तो ग्रे ब्लैक स्विच यहाँ पर अब आप लोग देख सकते हैं, ये ग्लास ऊपर नीचे करके मैं आपको दिखा देता हूँ। प्रॉपर तरीके से ये स्विच लगाई गई है, काम कर रही है और उसी प्लेस पर लगाई गई है, फिट करी गई है इस स्विच को कि जहाँ पर आपका होल था हैंडल का, वहाँ पर इसको लगाया गया है। ये भी चलता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि टॉर्क कंपनी का हमने इसमें लगाया है। टॉर्क भी एक अच्छी कंपनी है जो कि अच्छा प्रोडक्ट बनाती है। पावर विंडो सेंटर लॉक में ही इस साइड के स्विच को आप देख सकते हैं। इस सब चीज़ों में कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बिंदास लगवाइए इसको, है ना।
तो मेरे ख्याल से किया कैरेंस की सारे accessories जो जो मैंने बताई थी वो कंप्लीट हो चुकी है। एक बार अंदर चल के आप लोग देख लीजिए।
तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
कैसा लगा ये वीडियो आप मेरे कमेंट करके जरूर बताओ।
और यदि किया कैरेंस की कुछ इंपॉर्टेंट accessories.
Okay bye.